हेलो फ्रेंड्स, Kha Pee Lo kitchen में मैं Bharti Bhawsar आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज हम बच्चों की tiffin special recipe बना रहे हैं, ब्रेड से बनेगी। तो मैंने ये जो है दो गाजर किस ली हैं, एक शिमला मिर्च जो बारीक काट लिया है और पनीर लिया है, इसको मैंने बारीक काट लिया और ब्रेड ले लिए हैं। अब एक पैन में तेल गरम कर लेते हैं और ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, आप एनी टाइम कभी भी बना सकते हैं। अब तेल गरम हो गया, एक चम्मच तेल डाला और उसमें मैंने चिली फ्लेक्स डाल दिया। चिली फ्लेक्स डालने के बाद शिमला मिर्च कटी हुई थी वो डाल दी है और बारीक जो गाजर हमने किस ली थी उसको डाल दिया है। सबको साथ में ही डालते जाना है। दो मिनट बाद हम पनीर डाल देंगे और बस हल्का सा रोस्ट ही करना है क्योंकि हम इसको हल्का सा कच्चा पक्का ही बनाएंगे। अब पनीर डाल देते हैं। टोटल ये हम पाँच मिनट तक पकाएंगे। ये देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है देखने में भी और आपको ये खाने में भी मज़ा आ जाएगा और बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनने वाली है। बच्चों की टिफ़िन स्पेशल है या आप नाश्ते में भी इसको बना सकते हैं, एनी टाइम कभी भी खा सकते हैं। अब इसमें मैंने ऑरिगेनो डाल दिया है वन फोर्थ चम्मच के करीब, क्योंकि चिली फ्लेक्स हमने पहले से डाल रखा था। अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल डाल दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग। और ये देखिए कितना बढ़िया कलरफुल दिख रहा है। आप चाहें तो ऐसे फ्रैंकी रोल भी बना सकते हैं। अब इसमें मैं मेयोनीज़ डाल देती हूँ और इसमें जो एक बढ़िया सा क्रीमी टेस्ट आएगा ना, उसमें तो मज़ा आ जाएगा। और आपको मेरी रेसिपी कैसी लग रही है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस हमारा ये मसाला डन हो चुका है। इसको गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देते हैं। अब मैंने ब्रेड की स्लाइस ले ली है, एक पे मैं मेयोनीज़ लगा देती हूँ और एक पे टमाटर केचप लगा देती हूँ। तो ये देखिए झटपट रेसिपी बन रही है ना। और इसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल दूँगी दोनों तीनों साइड। और इसके बाद मैं जो है जो अपन ने मसाला तैयार किया था उसको डाल देंगे। झटपट बना दिया है बिना किसी टाइम गवाए हुए। और ये जो टोटल रेसिपी है 10 से 12 मिनट में तैयार हो जाती है। 10 मिनट काफ़ी कुछ कह सकते हैं। 10 मिनट में ये आपकी रेसिपी तैयार हो जाएगी और आपका टिफ़िन भी फटाफट से बन जाएगा। आप चाहें तो इस मिक्सचर को पराठे में भी भर सकते हैं। और ये देखिए मैंने इस एक पैन ले लिया है और इसमें मैंने घी लगा दिया है। आप घी या तेल कुछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और मीडियम आंच रखी है। और बस अब मैं जो है इसको अच्छे से सेक लूँगी दोनों साइड से। और ये देखिए हमारी 10 मिनट के अंदर अंदर जो है रेसिपी तैयार हो जाएगी।
और आपको मेरी रेसिपी कैसी लग रही है कमेंट बॉक्स में ज़रूर ज़रूर बताइएगा। ये दोनों साइड से अच्छे से गोल्डन हो गए हैं। बस ये हमारा जो है सैंडविच बनकर रेडी हो गए हैं। इसको स्टफ्ड vegetable sandwich कह सकते हैं या पनीर सैंडविच कह सकते हैं। और बीच में से कट कर देंगे तो ये जो है सैंडविच पनीर वाले बनकर रेडी हो गए हैं और क्रीमी सैंडविच हैं। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी और आप ज़रूर खाकर बताइएगा और बनाइएगा ज़रूर ज़रूर। Thank.